गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं सुनीता बैरवा आज आपको पढ़ाऊंगी सेकंड क्लास की ही हिंदी का सेकंड चैप्टर, जिसका नाम है ghar ka vaidya, यानी कि घर का डॉक्टर। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हम आज का चैप्टर पढ़ना। स्वास्थ्य अमूल्य है, इसका अर्थ है कि बच्चों स्वास्थ्य का कोई मूल्य नहीं है, हम उसकी कोई कीमत नहीं लगा सकते हमारे स्वास्थ्य की। एक कहावत के अनुसार, मतलब एक कहावत में ऐसा बोला गया है और उसके अनुसार यदि शरीर स्वस्थ नहीं है तो मस्तिष्क मस्तिष्क भी स्वस्थ नहीं होगा। एक, एक कहावत के अनुसार ऐसा कहा गया है कि अगर आपका शरीर स्वस्थ नहीं है तो आपका दिमाग यानी कि मस्तिष्क मस्तिष्क भी स्वस्थ नहीं है, क्योंकि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। यानी कि स्वच्छ शरीर होगा, स्वस्थ शरीर होगा, तभी हमारा दिमाग फ्रेश रहेगा और अच्छे से काम करेगा। ईश्वर ने हमारे उपयोग के लिए बहुत सारे पेड़ पौधे ही नहीं, पूरा फलता फूलता जगत बनाया है। मतलब भगवान ने हमारे लिए बहुत सारे पेड़ पौधे ही नहीं बनाए, बल्कि फलता फूलता यानी कि ऐसे पेड़ पौधे बनाए हैं जिनका हम उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि नीम का उपयोग करते हैं दंत मंजन बना, दंत मंजन में, और फल, फलों के पेड़ पौधे हैं जैसे कि आम, सब्जियों के हैं जैसे कि हम खाते हैं भिंडी, बैंगन और भी बहुत सारी सब्जियां, गाजर, मूली। तो मतलब भगवान ने हमारे से, हमारे लिए एक फलता फूलता जगत बनाया है। इस वनस्पति जगत में कोई भी पेड़ पौधा ऐसा नहीं है जो हमारे लिए किसी काम का ना हो। मतलब इस वनस्पति जगत में, इस पूरी दुनिया में, पेड़ पौधों की भरी दुनिया में ऐसा कोई भी पेड़ पौधा नहीं है जो हमारे लिए उपयोगी नहीं है। जैसे कि नीम का पौधा है तो हम उसे, हमारे उसे हम खा नहीं सकते तो दंत मंजन करने के वो काम में आता है, कई दवाइयाँ बनाने के वो काम में आता है, और कई पेड़ पौधे हमें फल देते हैं तो कई हमें सब्जियाँ देते हैं। कुछ पेड़ पौधे हमें फल देते हैं तो कुछ फूल देते हैं, और कई पेड़ पौधों से हमें क्या प्राप्त होते हैं, फूल, जैसे कि गुलाब का फूल, हजारे का फूल, मोगरे का फूल, जो हमारे किस काम में आते हैं, पेड़ पूजा पाठ करने के काम आते हैं। और कई किसान लोग उसकी खेती करते हैं जिसके कारण उनकी आमदनी हो जाती है। कुछ पेड़ पौधे ऐसे हैं जो हमारे स्वास्थ्य की रक्षा करते हैं, मतलब जो हमें बीमारियों से भी बचाते हैं। जैसे कि किसी को बुखार वगैरह हो तो उसको उसको क्या करते हैं, नीम के पत्ते खिला देते हैं, तो उससे उसका मुंह और उसका स्वास्थ्य थोड़ा ठीक होने लगता है। स्वास्थ्य की रक्षा करने वाले पौधों में तुलसी का पौधा हमारे लिए विशेष उपयोगी है। स्वास्थ्य की रक्षा करना मतलब स्वास्थ्य की, हमारे शरीर की रक्षा करने वाले पेड़ पौधों में तुलसी का पौधा एक बहुत महत्वपूर्ण पौधा है। बच्चों तुलसी के पौधे को आप सभी लोग जानते होंगे, ये हमारे घरों में पाया जाता है और हमारी मम्मी जी जो भी इनका उपयोग करती हैं, इसे चाय में उसके दो तीन पत्ते डाल देंगी, या पापा जो हमारे वॉक करने जाते हैं सुबह सुबह तो वो दो तीन पत्ते या जो भी होते हैं वो मुंह में खाते हैं, तो उससे मुंह अच्छा रहता है, उससे हमें कोई, वो हमें बहुत सारी बीमारियों से भी दूर रखता है।
तुलसी का पौधा लगभग हर घर में पाया जाता है। हमारे घर में भी तुलसी का पौधा होता है। तुलसी के पौधे का प्राचीन काल से बहुत महत्वपूर्ण है, स्थान रहा है। तुलसी का पौधा बच्चों आज के युग में ही इतना प्रचलित और महत्वपूर्ण नहीं है, ये बहुत पुराने समय से, प्राचीन समय से ही बहुत महत्वपूर्ण है और इसके लिए हमारा महत्व बहुत है। तुलसी के पौधे का प्राचीन काल से ही बहुत महत्वपूर्ण स्थान है, यानी कि पहले के समय में भी तुलसी का पौधा इतना ही महत्वपूर्ण था जितना कि आज है। पौराणिक मान्यता के अनुसार यह पौधा हमारे लिए लाभकारी होने के साथ साथ हिंदू धर्म में पूजनीय भी माना जाता है। इसका अर्थ है बच्चों कि तुलसी का पौधा सिर्फ स्वास्थ्य के लिए ही आवश्यक नहीं है, इसे पौराणिक मान्यता के अनुसार हमारी हमारे घरों में इसकी पूजा भी होती है और हमारी मम्मी वगैरह इसको घर में लगाने के बाद इसकी पूजा भी करती है और चाय में डालती है और इसको कई बीमारियां, जुकाम, खांसी जो हो जाते हैं उनमें से हम औषधि के रूप में भी प्रयोग करते हैं। इसलिए इसलिए प्राय इसलिए प्राय सभी घरों में तुलसी का पौधा बड़ी श्रद्धा के साथ लगाया जाता है। मतलब सभी घरों में सभी औरतें, मम्मी पापा वगैरह, हमारे दादी वगैरह, वो पूजा करने के लिए तुलसी का पौधा घर में ही लगाती हैं। और बहुत बहुत सारे लोग इसे तुलसी माता कहकर पूजा करते हैं। और बच्चों, हमारे घर में जो तुलसी का पौधा लगा हुआ होता है उसे सब लोग तुलसी माता भी कहते हैं। तुलसी के पत्ते बुखार, कफ, गले में खराश, अस्थमा, गुर्दे से जुड़ी बीमारी एवं हृदय रोग आदि में लाभदा लाभदायक होते हैं। यानी कि तुलसी के पत्ते को की दवाइयाँ या उनका काढ़ा बनाकर पीने से बुखार, कफ यानी कि गले में गले में खराश या दर्द, अस्थमा, गुर्दे से जुड़ी बीमारियाँ और एवं हृदय रोग यानी दिल दिल और हृदय में जो रोग हो जाते हैं कई बार किसी के, तो उन लोगों में भी ये लाभदायक होते हैं। यदि मुंह में छाले पड़ जाते हैं एवं दांतों में दर्द होता है एवं या दुर्गंध आती है, तब भी इसके पत्तों को चबाने से आराम मिलता है। यानी कि तुलसी के पौधे से छाले पड़ जाने के बाद उसे मुंह में चबाते हैं थोड़ी देर और दांतों में दर्द अगर होता है, किसी के बदबू आती है, तो उसे रेगुलर दस पंद्रह दिन तक उसको तुलसी के पत्तों को खाने से वो उसमें भी आराम मिलता है। जाड़े के मौसम में जब हमें सर्दी जुकाम हो जाता है, यानी कि जाड़े जाड़े यानी होती है सर्दी, तो सर्दी के मौसम में जब हमें सर्दी जुकाम हो जाते हैं, बच्चों सर्दियों में ज़्यादातर सर्दी जुकाम, सर्दी लगती है, थोड़ी सी सर्दी लगती है और हो जाते हैं, तो हमें तब काली मिर्च के साथ पाँच सात पत्ते तुलसी के पीस कर काढ़ा बनाकर पीने से यह रोग दूर हो जाता है। मतलब जब हमें सर्दी लगनी, सर्दियों में थोड़ी सर्दी लगने के बाद जब छोटी मोटी सर्दी जुकाम हो जाते हैं, तब काली मिर्च के साथ पत्तों, तुलसी के पाँच सात पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से वह दूर हो जाती है।
तुलसी के पत्तों में विभिन्न प्रकार के रोगों के कीटाणुओं को नष्ट करने की शक्ति होती है। मतलब तुलसी छोटे मोटे सारे कीटाणुओं को दूर कर सकती है। इसके पत्ते हमारे आसपास के वातावरण को भी शुद्ध करते हैं और इसके पत्ते तुलसी के पौधों को बच्चों जब हम बाहर लगा देते हैं तो हमारे आसपास में जो वातावरण में जो कीटाणु होते हैं छोटे छोटे उनको भी तुलसी की ये दुर्गंध, तुलसी की खुशबू जो होती है उससे वो नष्ट हो जाते हैं। इसीलिए सब लोग तुलसी का पौधा बाहर लगाते हैं। बच्चों, हमारे मुंह की दुर्गंध और या किसी भी प्रकार की गंदे गंदे कीटाणु जो हमारे वातावरण में होते हैं वो तुलसी की सुगंध से अपने आप ख़त्म हो जाते हैं, मर जाते हैं। वातावरण को भी शुद्ध करते हैं और उसकी जो पत्तों की खुशबू होती है वो हमारे वातावरण को शुद्ध करती है। तुलसी के पौधे को यदि ghar ka vaidya कहा जाए तो कुछ गलत नहीं होगा। इसका अर्थ है बच्चों कि अगर तुलसी के पौधे को ghar ka vaidya यानी कि घर का डॉक्टर, घर का चिकित्सक कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा। इसलिए यह मानव जाति के लिए बहुत ही उपयोगी है, उपयोगी एवं धार्मिक मान्यता से जुड़ा हुआ औषधीय पौधा है। और तुलसी के इतने सारे लाभ हैं, इसीलिए यह मानव जाति के लिए बहुत ही उपयोगी, मतलब ये हम सबके लिए बहुत ही उपयोगी पौधा है एवं धार्मिक मान्यता से जुड़ा हुआ औषधि, यानी कि धार्मिक मान्यता के अनुसार इसकी पूजा होती है और हम घर के बाहर इसकी पूजा करते हैं रोज़ सुबह सुबह। इन्हीं मान्यता से जुड़े हुए पौधा, औषधीय पौधा, यानी कि एक दवाइयों में काम आने वाला औषधीय पौधा है, मानव जाति के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पौधा है ये। तो बच्चों, आज हमने क्या पढ़ा? ghar ka vaidya. ghar ka vaidya मतलब घर का डॉक्टर। देखिए बच्चों, इस इस पाठ में हमें सभी पेड़ पौधे को महत्व को बताया है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण इसके बारे में तुलसी के बारे में बताया है कि घर में तुलसी का पौधा किस प्रकार वैद्य यानी कि डॉक्टर का काम करता है। तो बच्चों, हमें घर पे तुलसी का पौधा लगाना चाहिए और उसके महत्व को भी समझना चाहिए। चलिए बच्चों, अब हमने इसका पूरा पाठ पढ़ लिया है और इसका सारांश भी हमने देख लिया है। अब हम इसका पढ़ेंगे शब्द बोध यानी कि वर्ड पावर। तो चलिए, अमूल्य, अमूल्य यानी जिसका कोई मूल्य ना हो, इसको इंग्लिश में बोलते हैं प्राइसलेस। जगत यानी कि वर्ल्ड और संसार। पूजनीय, पूजा योग्य, वेनरेटेड। वनस्पति यानी कि पेड़ पौधे आदि, प्लांट्स। दुर्गंध, बदबू, स्टेंच। शक्ति, ताकत, पावर। वैद्य, डॉक्टर और चिकित्सक, डॉक्टर। काढ़ा, उबाली उबाली हुई औषधि, बॉइल्ड मेडिसिन। श्रद्धा, आस्था, विश्वास, फेथ। विशेष का अर्थ होगा खास, इंग्लिश में इसे बोलते हैं स्पेशल। पौराणिक यानी पुराणों की, जो पुराने समय से चलती आ रही हो, माइथोलॉजिकल।
तो चलिए बच्चों, अब हम इसके व्याकरण बोध के क्वेश्चन आंसर देखते हैं। कोष्टक में सही शब्द चुनकर खाली जगह में लिखिए। बच्चों, ये खाली स्थान दिए हुए हैं, इसमें आपको इन दोनों में से सही शब्द चुनकर इधर बीच में खाली स्थान में लिखना है। तो तुलसी का पौधा, तुलसी का खाली स्थान बहुत लाभदायक होता है। तो पौधा और पौधे में से हमें एक शब्द लिखना है। तो बच्चों यहाँ पे क्या आएगा? पौधा, क्योंकि तुलसी का पौधा बहुत लाभदायक होता है। अब चलिए बच्चों दूसरे दूसरे खाली स्थान में, प्राय सभी खाली स्थान में तुलसी का पौधा श्रद्धा के साथ लगाया जाता है। तो घर और घरों में से हमें किसी एक को वहां पे लिखना है सही शब्द को। तो प्राय सभी घर घर में तुलसी का पौधा श्रद्धा के साथ लगाया जाता है। ये नहीं मैच हो रहा है क्योंकि यहाँ पे सभी आ रहा है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? प्राय सभी घरों में तुलसी का पौधा श्रद्धा के साथ लगाया जाता है। चलिए बच्चों तीसरा खाली स्थान देखते हैं। तुलसी के पत्तों में रोगों को खाली स्थान को नष्ट करने की शक्ति होती है। तो मतलब ये क्या है? कीटाणु, और ये है क्या? कीटाणु। तो एक कीटाणु को नष्ट नहीं करती तुलसी, बहुत सारे कीटाणुओं को दूर करने की उसमें शक्ति होती है। तो यहाँ पे क्या आएगा? कीटाणुओं को नष्ट करने की शक्ति होती है। चौथा खाली स्थान बच्चों, तुलसी के खाली स्थान से काढ़ा बनाकर जाया जाता है। तो किससे बनाया जाता है? पत्ता। पत्ते यानी कि एक होता है तो एक पत्ते से नहीं बनाया जाता, बहुत सारे मतलब दो तीन पत्तों या पांच सात पत्तों से बनाया जाता है। तो तुलसी के पत्तों से काढ़ा बनाया जाता है। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में, नीचे लिखे शब्दों के समानार्थी शब्द पाठ से चुनकर लिखिए। मतलब बच्चों जो पाठ हमने पढ़ा है उसी में से चुनकर हमें समान अर्थ वाले शब्द लिखने हैं। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। संसार, संसार को क्या बोल सकते हैं अपन? जगत या दुनिया। पूजनीय, आदरणीय, यानी कि जो पूजा योग्य होते हैं, जो आदर के योग्य होते हैं, उन्हें पूजनीय या आदरणीय बोलते हैं अपन। ताकत यानी कि पावर और शक्ति, हमारी जो शक्ति या ताकत होती है। डॉक्टर, डॉक्टर का बच्चों समानार्थी शब्द होता है चिकित्सक या वैद्य। तो चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द चुनकर लिखिए। मतलब आपको एक पूरी लाइन दी हुई है, इसके लिए आपको किसी एक शब्द को चुनकर लिखना है। तो बच्चों देखिए, जो हमारा इलाज करता है उसे अपन क्या बोलते हैं? तो इनमें से देखिए वैज्ञानिक, डॉक्टर, पूजनीय, पौराणिक या वार्षिक। तो बच्चों से क्या बोलते हैं अपन? डॉक्टर। तो यहाँ क्या आ जाएगा? डॉक्टर। उसी तरीके से दूसरा करेंगे, प्रतिवर्ष होने वाला, उसे क्या बोल, क्या बोलेंगे बच्चों? जो प्रतिवर्ष होने वाला है उसे क्या बोलेंगे? वार्षिक। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? वार्षिक। जो विज्ञान से संबंधित हो, मतलब जो विज्ञान से रिलेटेड हो, उसे संबंधित हो, उसे क्या बोलेंगे? वैज्ञानिक। तो यहाँ पे क्या आएगा बच्चों? वैज्ञानिक। जो पूजा के योग्य हो, मतलब जो पूजा के योग्य हो उसे क्या बोलेंगे? पूजनीय। जो पुराणों से संबंधित हो उसे क्या बोलेंगे बच्चों? पौराणिक।
आज बच्चों हमने पढ़ा ghar ka vaidya यानी कि तुलसी के पौधे के बारे में हमने पढ़ा है, उसका क्या क्या महत्व है, वो किस किस बीमारी में काम आ सकता है और वो हमारे मतलब बिना डॉक्टर के जाए हमारी छोटी मोटी बीमारियों को तो घर पे ही ठीक कर सकता है। बच्चों आज हमने उसे पढ़ा है और आज हमने इसके क्वेश्चन आंसर किए हैं। अगले क्लास में मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ।